Welcome to English Owl. दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट मैं देने वाला हूं। बहुत दिनों से ये उठा पटक चल रही है, CU CET होगा नहीं होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक कंप्लीट अपडेट CU CET के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। CU CET यानी Central University Common Entrance Test, ये पहले से होता आया है, लेकिन एनईपी के हिसाब से इस बार पूरे इंडिया में जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं उस सब में एक ही common Entrance test होगा जिसका नाम होगा CET। आज के अखबार में, जो कि टाइम्स ऑफ इंडिया का आज का अखबार आया है, उसके हिसाब से Delhi University ने यह रिकमेंड किया हुआ है कि CU CET के मॉडलिटीज को तो वो एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन पर्टिकुलर Delhi University क्या करेगी कि सिर्फ और सिर्फ CU CET का एंट्रेंस टेस्ट ही नहीं, बल्कि जो Class 12 का आपका एंट्रेंस, Class 12 का जो मार्क्स होगा उसकी भी वैल्यू होगी। इसका मतलब है कि CU CET के कंफर्मेशन के चांसेस पूरे पूरे हैं। तो पहली चीज जो ये है कि क्या CU CET होगा या नहीं होगा। आज के अखबार की अगर माने तो उन्होंने कम ये माना हुआ है कि एनईपी के हिसाब से CU CET implement होगा, जिसका पैटर्न कुछ ऐसा होगा कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग और वर्बल एबिलिटी यानी इंग्लिश, ये तीन तो होंगे ही होंगे, और एक सब्जेक्ट स्पेसिफिक टेस्ट होगा और ये कंडक्ट कराएगा एनटीए। लेकिन जो डीयू के वीसी हैं उन्होंने ये कहा हुआ है कि बच्चों की मेहनत बेकार नहीं जाएगी और Class 12 के जो उनके मार्क्स हैं उसकी भी वैल्यू रहेगी। ये अपने पहले वीडियो में भी मैंने कहा था कि हो सकता है Delhi University कुछ ऐसा रिकमेंडेशन करे कि CU CET के साथ साथ Class 12 के मार्क्स की भी वैल्यू हो और उन दोनों के combined score यानी Class 12 में जो आपका मार्क्स होगा वो और जो CU CET का एंट्रेंस का आपका मार्क्स होगा वो, दोनों के combined score के बेसिस पे आपका मेरिट तैयार किया जाए। तो अब आप अपने दिमाग में कोई भी डाउट ना रखें किसी भी तरीके का कि CU CET होगा कि नहीं होगा। और इसके डिस्क्रिप्शन में मैं अखबार का वो लिंक दे रहा हूं जहां ये आया हुआ है, जिसमें डीयू ने कंप्लीटली ये माना हुआ है कि CU CET implement होगा और इन पर्टिकुलर डीयू बच्चों की मेहनत को जाया नहीं करेगा और दोनों के बेसिस पे combined score के बेसिस पे वो रिजल्ट निकालेगा। तो अगर अभी भी आप ये सोच रहे हैं कि CU CET होगा या नहीं होगा, तो अखबार के हिसाब से, Delhi University के हिसाब से लगभग कंफर्मेशन आ चुकी हुई है कि CU CET होगा। अगला क्वेश्चन ये है कि CU CET का कोई पैटर्न आया है या नहीं आया हुआ है। तो CU CET का कोई डिफाइंड पैटर्न नहीं है, जो अभी अखबारों को पढ़ के लग रहा है, जिसकी आपको लिंक भी मिल जाएगा और इस अखबार की कटिंग आप स्क्रीन पे साफ-साफ देख रहे होगे, जिसमें यह कहा गया हुआ है कि क्वांट्स, लॉजिकल रीजनिंग, इंग्लिश और एक आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक टेस्ट होगा। दूसरी बात यह है कि हमारे बैचेस CET के लिए, CUCET के लिए पहले से चलते चले आ रहे हैं और अब इस वीडियो के बाद और इस वीडियो के पहले भी बहुत से बच्चों ने हमारे साथ एनरोल किया हुआ है। तो अगर आप चाहते हैं कंप्लीट इंफॉर्मेशन CU CET के बारे में या हमसे जुड़ के तैयारी करना चाहते हैं, नोट्स लेना चाहते हैं, क्योंकि पहली बार हो रहा है तो कोई इंफॉर्मेशन नहीं है कि क्या पेपर होगा, तो पुराने पैटर्न के हिसाब से अगर आप कोचिंग से जुड़ना चाहते हैं, नोट्स लेना चाहते हैं या मॉक टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप बेफिक्र होकर इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल प्रॉपर आपको गाइडेंस दी जाएगी। Thank you so much.